हलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट यूसर्फ जैक्स और आपके लिए यहां पर गुड न्यूज है कि अगर आप Redmi 6A को यूज करते हो तो आपके लिए यहां पर सच में गुड न्यूज है गुड न्यूज यह है कि फाइनली एतने दिनों के ड्रामे के बाद Redmi 6A के अंदर Android Pie का अपडेट देखने को मिल गया है जिसका MIUI वर्जिन है 10.4.1.0 और आप देख सकते हो PC यहां पर जो P है इसका मतलब Pie है 1.3 GB का RAM है ठीक है और अगर आप इसको डाउनलोड करते हैं मैं ब करना है और उसको इंस्टॉल कर लेना बहुत ही सिंपल से स्टेप है आई होब कि आप इसली इंस्टॉल कर लेंगे और यहां पर एक और बार बताना चाहूंगा कि यह सिर्फ ओवर्व्यू वाली वीडियो है और नेक्स्ट वीडियो जो हमारी आएगी फुल रिव्यू की सब्सक्राइब कर लेना डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूगा क्योंकि रिव्यू वाली वीडियो वहीं पर आने वाली है और हमारे फोन में तक्रीबन सारे फीचर्स जो है मिल ही चुके हैं जैसा कि आपको याद होगा बट कुछ नए फीचर्स आपको देखने को इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद आपको डार्क मोड ही मिल जाएगा तो सिंप्ली मैंने डाउनलोड बटन पर क्लिक कर दिया है रॉम जो है थोड़ा टाइम लगेगा डाउनलोड होने में और क्यूंकि रात का टाइम है तो नेट बहुत स्लो चलने वाला है एक एम बीपेट के अंदर भी आ चुका है यह अपडेट मेरे पास 6 ए है बट आज 6 के अंदर भी आ अगया अपडेट ठीक है तो जिन लोगों के पास 6 है उनके लिए डाउनलोड लिंक में डिस्क्रिप्शन में छोड़ रहा हूं तो आप वहां से डाउनलोड करके बात मिलूंगा मैं आपको अपने चैनल पर बस कुछ नहीं है डाउनलोड हो जाने के बात आपको जो है इसको जो है ओके-ओके करना है और इंस्टॉल हो जाएगा और हां इससे आपके फोन का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा और यहां पर सेटिंग में चूज अप्ड